कोटला स्टेडियम में दिखा श्री लंका का ड्रामा विराट के खिलाफ रची गई साज़िश इनकार और इकरार के पीच जूला मैच जी हाँ दिली के फिरोशा कोटला स्टेडियम में भारत और श्री लंका के बीच हो रहे टेस्ट सिरीज के दूसरे दिन बड़ा ड्रामा देखने को मिला कोटली को तीरे शतक से दूर रखने के लिए श्री लंका खिलाडियों ने जिस चीज का सहरा लिया उसको जान कर आप भी हैरान रहे जाएंगे टीब रेक के बाद जैसे ही श्री लंका को लगा कि विराट तीरे शतक की ओर बढ़ रहे हैं टीम ने स्मोग का राग अलापना शुरू कर दिया स्मोग को बहाना बना कर श्री लंका की टीम मैच को बीच में रोकने की कोशिश करने लगी लेकिन सबसे दिल्चस बात ये है कि मूँ पर मास पहने श्री लंका खिलाडी ना ही इनकार कर रहे थे और ना ही इकरार बीच बीच में मैच रोक कर सिफ तकरार कर रहे थे जिसके चलते विराट कोहली का ले टूटा और अपना विकेट गवाना पड़ा और तीरे शतक से महरूम रहे गए करीब 20 मिनट तक मैच को रोका गया लेकिन श्री लंका की ये साजिश उन्ही को भारी पड़ गई बार्दय गेंज बाजो की बॉलिंग के सामने दूसरे दिन के खेल खत्म होने तक श्रेलंका 44.3 ओगरों में तीन विकट के नुकसान पर सिर्फ 131 रन ही बना पाई नीज एक्सप्रेस की रिपोर्ट